Hello students, start करते हैं हम एग्जाम्पल नंबर वन के साथ। क्या कह रहा है आपको एक्सपेंड करना है इन वैल्यूज को, बिल्कुल सिंपल है और सारे लॉज लगाते हुए। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या कह रहा है आपको, लॉग बी ए की पावर ए बी की power b divide by c की पावर सी और डी की पावर डी। ठीक है, अब मैंने आपको एक लॉ बताया था, ठीक है सर, वैसे बहुत सारे लॉ बताए, तीन ही लॉ बताया अपन को, और जो अपन को डिस्कस करा लॉग एम अपॉन एन वाला, उसमें क्या होता है log m minus log n रहता है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ये वैल्यू तो आप इससे लास्ट वाला लेक्चर है introduction part exercise two point three के लिए एक बार वो देख लो, उससे आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ अगर मैं लॉग लगाता हूँ तो देखो लॉग बी एम, एम की वैल्यू है ए की पावर ए बी की पावर बी, ठीक है, minus log b c c d d। ठीक है सर, यहाँ कौन सा लगाऊं, लॉग एम इंटू एन वाला, देखो a a plus b b b, ठीक है sir, minus log b c c plus log b d d। ठीक है साहब, समझ गए। अब इधर देखो, इसमें लगाएंगे पावर लॉ, सीधे पावर आगे आ जाती है इसमें, a log b a plus यहाँ देखो b dot log b b minus यहाँ सी आगे आएगा सी, और यहाँ पर भी माइनस डी बी डी। और देखो आपको पता है लॉग बी बी कितना होता है, इसका वैल्यू वन होता है सर, इसका वैल्यू, जहां पर आपका बेस और उसकी पावर क्या रहती है, सेम रहती है। ये क्या होता है, आंसर होता है ये ना, तो इसके अंदर कितना आता है, वन होता है सर ये वैल्यू। तो देखो ये किसमें अप्लाई हो सकता है, लॉग बी ए प्लस इसकी जगह वन आ सकता है ना, हाँ सर, तो कितना बचेगा यहाँ, ओनली वन बचेगा, minus c log b c minus d log b d। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? हाँ सर, यहाँ तक समझ में आ गया। ठीक है, ये वैल्यूज आगे पीछे हो सकती है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बाकी आंसर एकदम परफेक्ट है आपको। नेक्स्ट देखो second, log b six upon nine y की पावर सेवन। देखो अगर कोई ऐसी वैल्यू दे रखी है जिसकी पावर जो है या फिर उसको अपन पावर में या जो है स्मॉल वैल्यूज में नहीं बदल सकते, उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पर मैं इसको ब्रेक कर सकता हूँ। कैसे, लॉग बी यहाँ पर देखो टू की पावर टू और एक्स की पावर सिक्स हो सकता है, यहाँ पर थ्री की पावर टू और वाई की पावर सेवन हो सकता है। ठीक है, अब लगाओ formula log m upon n वाला, लॉग टू की पावर टू एक्स की power six minus बेस में ये b लगा देना आप, है ना, c की पावर टू वाई की पावर सेवन। ठीक है, अब log m into N वाला खोल लेते हैं, log b to की power two plus b x की power six minus log b three की power square plus log b y की पावर सेवन। ठीक है सर, अब पावर वाला लगा तो टू आगे आ जाएगा, log b two plus six आगे आ जाएगा, एक्स माइनस ये टू आगे आ जाएगा, टू लॉग बी थ्री और ये भी सेवन आगे आ जाएगा। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ तक? ये हो गया कंप्लीट एग्जाम्पल वन का पार्ट।